परिचाए देखो दीबक, मेरे पास क्या है? मेरे पास एक टॉट है हाँ, ये है लेकिन मुझे नहीं लगता कि तुम्हारे पास मुझसे बेहतर चीज है देखो, मेरे पास क्या है? मेरे पास एक लेजर लाइट है लेजर लाइट? वाँ, ये तो बहुत आकर्शक लगती है तुम्हें पता है मेरे पिता ने मुझे ये मेरे जन्म दिन पर उपहार में दी थी मेरे पिता ने मुझे बताया कि ये आँखों के लिए बहुत खतरनाक होती है लेकिन एक प्रकाश हमारी आँखों को किस तरह नुकसान पहुचा सकता है वास्ताव में यह संकीर्ण आवरित्ती वाला प्रकाश होता है तथा इसका प्रयोग भाधिकी के शित्र में किया जाता है क्या तुम मुझे इस बारे में औरथिक बता सकते हो हाँ हाँ बिलकुल बच्चों इस पार्ट में आप विक्रण तथा द्रव्य की द्वैत्र प्रकृती के बारे में सीखेंगे उद्देशे इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे इलेक्ट्रोन उस्सर्जन का वालन करना प्रकाश वैद्युत प्रभाव का वालन करना प्रकाश के तरंग सिध्धांद पर चर्चा करना आइंस्टीन के प्रकाश वैद्युत समेकरण को स्पष्ट करना फोटॉन की उजा ग्यात करना प्रकाश की कणिये प्रकृती का वर्ण करना द्रव्य की तरंग प्रकृती का वर्ण करना हैजन बर्ग के सिध्धांद का उलेक करना टेविसन तथा जर्मर के प्रयोग का वर्ण करना इलेक्ट्रोन उत्सर्चन धातुएं कहलाने वाले कुछ ठोसों में बाहरी कक्षाओं में इलेक्ट्रोन अपने मातरी पर्माणूं से इतनी शिथिलता पूर्वग बंदे होते हैं कि वे एक पर्माणूं से अन्य पर्माणूं में आसानी से जा सकते हैं और ठोस में विचरण कर सकते हैं। ये इलेक्ट्रोन मुक्द इलेक्ट्रोन कहलाते हैं क्योंकि ये ठोस के अंदर स्वातंत्र होते हैं हाला कि ये अपने आप ठोस से बाहर नहीं निकल सकते। ये मुक्द इलेक्ट्रोन धातू प्रिष्ट के भीतर आयनों के आकर्शन और प्रिष्ट बलूं द्वारा रोक कर रखे जाते हैं। अता इलेक्ट्रोनों को धातू प्रिष्ट से बाहर निकालने के लिए एक निश्चित नियुनतम उर्जा की आविशकता हो दी है। धातू प्रिष्ट से इलेक्ट्रोन उर्जन के लिए आविशकी ये नियुनतम उर्जा कारे भलन धातू में निम्ने में से किसी तरीके से आपूर्दी की जा सकती है। शेत्र उत्सर्जन प्रबल विद्रतिक शेत्र लगाने से इलेक्ट्रोनों को धातू प्रिष्ट से बाहर निकाला जा सकता है। तापायनिक उत्सर्जन धातू को गर्म करने पर मुक्त इलेक्ट्रोनों द्वारा परियाप्त तापिय उर्जा प्राप्त की जाती है। जिससे वे धातू प्रिष्ट के आकर्शन पल से मुक्द हो जाते हैं। प्रकाश विद्युद उत्सर्जन प्रकाश के रूप में उर्जा की आपूर्टी किये जाने पर भी धातू से मुक्द इलेक्ट्रॉन निकाले जा सकते हैं। प्रकाश विद्युद प्रभाव प्रकाश उजा द्वारा धात्विक प्रिष्ट से इलेक्ट्रॉनों का उस्सर्जन प्रकाश विद्युद प्रभाव कहलाता है। तथा इस प्रकार उस्सर्जिद इलेक्ट्रॉन प्रकाशिक इलेक्ट्रॉन कहलाते हैं। हार्स के प्रेक्षण स्पूलिंग विसर्जन विधी से विद्ध चुम्ब की ये तरंगों को उत्पन करने वाला एक प्रयोग करते समय हार्स ने प्रेक्षण किया कि कैथोड को किसी आर्क लेम से पारा बैगनी प्रकाश द्वारा प्रदीप्त करने पर धातू इलेक्ट्रोडों के पार उच्छ वोल्टता स्पूलिंग अधिक हो जाता है हार्स अपने प्रेक्षणों की व्याख्या नहीं कर सका लेकिन अन्ह विग्ञानिकों ने ये किया उन्होंने बताया कि धातू की प्लेट से इलेक्ट्रोनों के उस सर्जित होने के कारण उच्च आवरिती वाले प्रकाश का आपदित होना है। ये प्रकाश विद्धित प्रभाव कहलाया। हाल वॉक्स तथा लीनार्ट के प्रिक्षन। फिलिप लीनार्ट ने अवलेकित किया कि जब दो धातू प्लेटें जो इलेक्ट्रोड कहलाती हैं उससे घरी एक निर्वातित कांच की नली में उस सर्जक पटिका पर पराबैगनी विकरण आपदित किया जाता है तो परिपत में धारा प्रवाहित होती है। इन प्लेक्षनों ने इंगित किया कि जब उस सर्जक पटिका पर पराबैगनी विकरण आपदित होता है तो इससे इलेक्ट्रोड बाहर निकलते हैं जो एनोड पटिका की ओर आकर्शित होते हैं। निर्वातित कांच नलिका से इलेक्ट्रोण प्रवाह परिपत पूर्ण कर देता है और परिपत में धारा प्रवाहित होने लगती है। तब लीनाड और हॉल वाक्स ने एक जिंक पटिका तथा एक विद्धुत दर्शी लेकर इस बारे में आगे और प्रयोग किये। जिंक पटिका को एक विद्धुत दर्शी से जोडा गया। उन्होंने ये प्रिक्षित किया। जिंक पटिका को पराबैगनी प्रकाश से क्रणित कराया जाता है, तो जिंक पटिका का आवेश समाप्थ हो जाता है। इन सभी प्रेक्षणों से पता चला कि जब पराबैगनी प्रकाश जिंक पट्टिका पर अहपतित होता है तो रिणा वेशितकन अर्थात इलेक्ट्रोन उस्सरजित होते हैं। प्रकाश विद्धित प्रभाव का प्रायोगिक अध्यन उपकरण एवं परिपत। नली में दो इलेक्ट्रोड पी और क्यू हैं तथा पाश में कौर्स गवाक्ष है जिससे प्रयोग के समय पराबैगनी किरने पार हो जाती हैं। गवाक्ष के सामने विकरण का एक स्रोथ इस तरह उप्युक्त रूप में रखा गया है कि विकरण क्यू पर आपतित होता है। पी और क्यू शूने केंद्र के साथ एक वोल्ट मीटर से जुड़े हैं। आवश्चक वोल्टता प्रदान करने के लिए हम एक उच्च वोल्टता वाली पैटरी बी को विभाव विभाजक वैवस्था एम एन पर कुनजी के के साथ संयोजित करते हैं। प्रकाश विद्ध धारा पर प्रकाश की तीवरता का प्रभाव। प्रति सेकेंड उस्सरजेत प्रकाशिक एलेक्टरौन आपतित विकरण की तीवरता के आनुक्रमानुपादी होते हैं। प्रकाश विद्ध धारा पर विभाव का प्रभाव। वक्र ए आपतित विकरण की तीवरता के लिए और वक्र पी आपतित विकरण की तीवरता के लिए है। विभाव में विद्धी के साथ फोटो विद्धितिय धारा में भी बढ़ोतरी होती है। नियत विभाव के लिए धारा महत्तम यानी उचिस्ट होती है। विभाव में विद्धी के बाद भी धारा में विद्धी नहीं होती है। और ये संत्रिप्त धारा कहलाता है। माना की P विभाव अपशुन है। इस चरण में कुछ ऐसे इलेक्ट्रोनों के कारण अन्पधारा प्रेक्षित की जाती है, जो उस सर्जन के परियाप्त उच्च वेक के कारण P तक पहुँचते हैं। यद्यपी P पर कोई धनात्मक त्वारक वोल्टिता नहीं होती। अब चल संपर्क L को N की ओर खिसकाते हुए P को रनात्मक करते हैं। धारा तेजी से गिरती है और माइनस V शुने विभाव के नियतमान पर धारा शुने हो जाती है। तथा प्रकाश विद्ध उत्सर्चन पूर्टिया रुख जाता है। ये वोल्टिता V शुने निरोधी विभाव कहलाती है। प्रकाश विद्धारा शूर्ने होती है जब निरोती विभाव अधिकांश उर्जित प्रकाशिक इलेक्ट्रॉनों को अधिक्तम गतिज उर्जा के अधिक्तम के साथ प्रतिकर्शित करने के लिए इस प्रकार परियाप्त होता है के अधिक्तम बराबर इवी शूर्ने होता है निरोधी विभाव पर आपतित विक्रण की आवरित्ती का प्रभाव प्रकाश विद्रत धारा आवरित्ती में परिवर्तन से आप्रभावित रहती है जबकि निरोधी विभाव आपतित प्रकाश की आवरित्ती में बढ़ोत्री होने के साथ बढ़ जाता है यदि हम आपतित प्रकाश की आवरित्ती यानि वी के सापेक्ष निरोधी विभाव वी शूने के लिए एक ग्राफ अंकित करें तो ये एक सीधी रेखा के रूप में प्राप्तो होता है यदि आवरित्ती निरंतर घड़ती रहे तो एक निश्चित आवरित्ती पर निरोधी विभव शूने हो जाता है ये आवरित्ती देली आवरित्ती कहलाती है अता देली आवरित्ती आपदित प्रकाश की वो नियूनतम आवरित्ती है जिस पर निरोती विभाव या उत्सरजित इलेक्ट्रोनों की अधिकतम गतिज उर्जा शुन्ने हो जाती है यदि आपतित प्रकाश की आवरिती देली आवरिती से कम हो जाए तो प्रकाश विद्धित प्रभाव उत्पन्य नहीं होता है प्रकाश विद्धित प्रभाव तथा प्रकाश का तरंग सिध्धान्त तरंग सिध्धांत के अनुसार प्रकाशिक इलेक्ट्रोनों की गतिज उर्जा आपतित प्रकाश की तीवरता पर ही निर्भर होनी चाहिए लेकिन प्रायोगिक प्रेक्षणों के नुसार प्राकाशिक इलेक्ट्रोनों की गतिज उर्जा आप्तित प्रकाश की तीवरता पर निर्भर नहीं हो दी तरंग सिधांद के अनुसार किसी भी आवरिती का प्रकाश प्रकाश की परियाप्त तीवरता होने पर धात्विक प्रिष्ट से इलेक्ट्रोन उससरजित कर सकता है लेकिन प्रायोगिक प्रेक्षणों के अनुसार देली आवरित्ती से कम आवरित्ती का प्रकाश इलेक्ट्रोनों को उत्सर्जित नहीं करा सकता आपतित प्रकाश की आवरित्ती चाहे जो भी हो तरंग सिध्धांत के अनुसार प्रकाश तरंगों द्वारा इस्थानांत्रितूर्चा किसी विशेश इलेक्ट्रॉन में नहीं जाती बलकि ये एक समान वित्रेथ होती है जिससे इलेक्ट्रॉनों के उत्सर्जन में कुछ समाई लगता है लेकिन प्रायोगिक प्रेक्षणों के अनुसार धातू पर प्रकाश के आपतित होने के पस्चाद इलेक्ट्रॉनों का उत्सर्जन तक्षण ही होता है प्रकाश की तीवरता चाहे जो भी हो आइंस्टीन का प्रकाश विद्ध समीकरन विकरन का उर्जा क्वांटम प्रकाश उर्जा के छोटे बंडलों के रूप में प्रसारित होता है जो क्वांटा या फोटॉन कहलाते हैं प्रदेख फोटॉन की उर्जा ह न्यू होती है जहां न्यू प्रकाश की आवरिती तथा ह ब्लांक का इस्थिरांग है एच का मान 6.62 गुणे 10 की खाथ माइनस 34 जूल सेकेंड होता है जदी इलेक्ट्रॉन फोटॉन से उससे अधिक मात्रा में उर्जा फशोषित करता है जितनी उर्जा धातु के प्रिष्ट से बाहर निकल जाने के लिए आवशक होती है फई शूनने तो इलेक्ट्रोन अधिक्तम गतिज उर्जा से उस्सर्जित होता है के अधिक्तम बराबर H νिउ माइनस फाई शूने ये समीकरण आइंस्टीन का प्रकाश वैद्द समीकरण कहलाता है महतपून बिंदू धातू के प्रिष्ट से इलेक्ट्रोन के उस्सर्जन के लिए H νिउ फाई शूने से अधिक है ये दर्शाता है कि कारे फलन फाई शूनने जितना अधिक होगा इलेक्ट्रोन उससरजित करने के लिए आविशक देहली आवरिती भी उतनी ही अधिक होगी उपलब्द फोटानों की संख्या जितनी अधिक होगी उतनी अधिक संख्या में इलेक्ट्रोन फोटानों से उर्जाव शोशित करेंगे और इस तरह से धादू के प्रिष्ट से उस सर्जित होने वाले इलेक्ट्रोनों की संख्या भी उतनी ही अधिक होगी हम जानते हैं कि k अधिक्तम बराबर ev0 और k अधिक्तम बराबर h new minus phi0 इसलिए h new minus phi0 बराबर ev0 बराबर h बटे e गुणे new minus phi0 बटे e यदि हम new को x अक्ष पर तथा के अधिक्तम को y अक्ष पर लेते हुए new और वी शुने के बीच एक ग्राफ अंकित करें तो ग्राफ एक सीधी रेखा के रूप में होगा चुंकि समीकरण y बराबर mx प्लस c के रूप में है रेखा m कड़ाल बराबर h बटे e जो की एक सार्वत रेक नियतांक है उधारण यदि 4950 आंक्स्ट्राम तरंग दैर्द का प्रकाश फोटानों के संतत प्रवाह के रूप में देखा जाए तो ईवी में प्रतेक फोटान की उज़ा कितनी होगी दिया है प्लांक का इस्थरांग h बराबर 6.6 गुणे 10 की घाथ माइनस 34 जूल प्रतिस सेकंड हल फोटान की उज़ा निम्न द्वारा ग्यात की जा सकती है e बराबर h नियू e बराबर h c बटे लेमडा इसे समी करण एक माने c प्रकाश की चाल है जो 3 गुणे 10 की घाथ 8 मीटर प्रतिस सेकंड है समी करण एक से e बराबर 6.6 गुणे 10 की घाथ माइनस 34 गुणे 3 गुणे 10 की घाथ 8 बटे 4950 गुणे 10 की घाथ माइनस 10 जूल हल करणें पर हम पाते हैं कि e बराबर 4 गुणे 10 की घाथ माइनस 19 जूल इसे ev में वेक्त किया जा सकता है e बराबर 4 गुणे 10 की घाथ माइनस 19 बटे 1.6 गुणे 10 की घाथ माइनस 19 ev e बराबर 2.5 ev प्रकाश की कणिये प्रकृति फोटाउन प्रकाश विद्धित प्रभाव आइंस्टीन के प्रकाश के क्वांटम सिध्धान्त को समर्थित करता है जिसके अनुसार द्रव से अनियोनिक क्रिया में प्रकाश उर्जा के बंडलों की भाती वहवाहर करता है प्रतेक बंडल एक फोटाउन कहलाता है प्रकाश के फोटाउन चित्रण को निम्ननुसार संक्षेपित किया जा सकता है जब विकिरण द्रव से अनियोनिक क्रिया करता है तो ये इस प्रकार वहवाहर करता है जैसे कि ये फोटॉन कहलाने वाले कणों से बना हुआ हो निव आवरिति तथा लेमडा तरंग देर्थ वाले प्रतिक फोटॉन की उचा ये बराबर H निव बराबर H C बटे लेमडा फोटॉन का समवेग P बराबर H निव बटे C बराबर H बटे लेमडा जहां C प्रकाश की चाल है दी गई आवरिती के सभी फोटॉनों की समान उर्जा E बराबर H निव होती है फोटॉन वेद्धितिक रूप से उदासीन होते हैं इसलिए वे विद्धत तथा चुम्म की एक शेत्रों द्वारा विक्षेपित नहीं होते फोटॉन इलेक्टॉन अन्योन निक्रिया में कुल उर्जा एवं कुल संवेग संदक्षित रहते हैं हाला कि संघट में फोटॉनों की संख्या संदक्षित नहीं की जा सकती क्यूंकि फोटॉन अफश्योशित हो सकता है और विभिन उर्जाओं वाले नए फोटोन स्रिजित किये जा सकते हैं, जससे कुल उर्जा नियतांक रह सकती है, जो कि H ν्यू बराबर H ν्यू 1 प्लस H ν्यू 2. द्रव की तरंग प्रक्रिती सन 1924 में लुईस दे ब्रॉकली ने प्रस्तावित किया कि पदार्थों के गतिमान कर्ण तरंगों की भाती वैवाहर करते हैं, तथा पदार्थों के कर्णों से संबध तरंग देर्थ को लेमडा बराबर H बटे P बराबर H बटे MV द्वारा व्यक संवेक है, ये दे ब्रॉकली बरिकल्पना कहलाती है, फोटोन का संवेक है P बराबर H बटे लेमडा ये देता है तरंग देर्थ लेमडा बराबर H बटे P इसलिए दे ब्रॉकली ने प्रस्तावित किया, दे ब्रॉकली तरंग देर्थ लेमडा बराबर H बटे P बराबर H ब यदि के द्रव्य कड़ों की गतिज उर्जा है, तो सम्वेक P तथा गतिज उर्जा K के बीज संबंध निम्नवत होगा। दे ब्रॉकली तरंग देर्थ लेम्डा पराबर H बटे दो एम के का वर्गमूल ये समिकरण एक है। 12.27 बटे वी आंग्स्ट्रॉम का वर्गमूल उधारण लेम्डा पराबर 12.27 बटे 5000 आंग्स्ट्रॉम का वर्गमूल पराबर 0.173 आंग्स्ट्रॉम तरंग पैकेट अनिश्चत्ताओं का गुडन फल H गैप होता है जहां H गैप बराबर H बटे दो पाई। डेल्टा X गुडें डेल्टा P लगभग H गैप होगा। एक निश्चत तरंग देर्थ की तरंग समस्त दिक स्थान पर विस्तरित हो सकती है लेकिन तरंग द्वारा निरूपित इलेक्ट्रॉन समस्त दिक स्थान नहीं खेड सकता। इसलिए मैक्स पॉन द्वारा ये सुझाओ दिया गया कि एक तरवे कण जैसे कि कोई इलेक्ट्रॉन एकल तरंग के समतुल्ले नहीं होता बलकि ये तरंग पैकिट के समतुल्ले होती है जो अनेक परिवर्तनशील अवरित्यों वाली तरंगों का अतिव्यापन होता है और परिडामता एक निश्चित क्षेत्र प्राप्त होता है जहां तरंगे समपोशी व्यती करण करती है और इस क्षेत्र में कण के होने की प्राइक्ता अधिक्तम होती है ये क्षेत्र तरंग पैकिट कहलाता है डेविसन तथा जर्मर प्रयोग दिये गए चित्र में डेविसन तथा जर्मर के प्रयोग की प्राहियोगी क्वैवस्था दर्शाई गई है किसी उच्य वोल्टता उच्यासरोत बैटरी द्वारा उप्युक्त विभव बटे उल्टता का प्रयोग करते हुए तंतु द्वारा उच्चिक वेग तक त्वरित किया जाता है इन्हें एक पेलन जिसमें अक्ष के समानतर महीं छिद्र होते हैं उससे पारित करके एक पतले किरन पुंच के रूप में समानतरित कर लिया जाता है इस पुंज को निकल क्रिस्टल के प्रिष्ट पर डाला जाता है, जो लक्ष टी कहलाता है, जो आपदित पुंज दिशा के समानतर एक अक्ष पर घूम सकता है क्रिस्टल के पर्माणों त्वारा इलेक्ट्रोन सभी दिशाओं में प्राकिर्णित होते हैं किसी दिशा विशेश में प्राकिर्णित इलेक्ट्रोन पुंज की तीवरिता को फेराडे सिलेंडर से मापा जाता है जो संग्राहक C कहलाता है संग्राह को वृत्ताकार मापनी एस पर घुमाया जा सकता है और ये सुग्राही गैल्वेनोमीटर से जुड़ा रहता है गैल्वेनोमीटर में विक्षेप संग्राहक में प्रवेश करने वाले प्राकिर्णित इलेक्ट्रोन पुंजी की तीव्रता के अनुक्रमानुपाती होता है प्राकिर्णित पुंज की तीव्ड़ता का प्राकिर्ण कोण थीटा के साथ परिवर्तन को विविद इलेक्ट्रोन ओर जाओं के लिए मापा जाता है दे ब्रागली संबंध से 54-EV इलेक्ट्रोनों से संबध दे ब्रागली तरंग देर्ध भी निर्धारित किया जा सकता है इसके लिए इलेक्ट्रोनों को 54V के विववांतर से तौरित कराया जाता है लेम्डा बराबर H बटे P बराबर 1.227 बटे V नैनोमीटर का वर्गमूल बराबर 0.166 नैनोमीटर इस प्रकार डेविसन जर्मर प्रयोग द्रव्वे कड़ों की तरंग प्रकृति के बारे में दे ब्रागली की परिकल्पना का प्रत्यक्ष सत्यापन करता है क्या आप जानते हैं 1905 में अलबर्ड आइंस्टीन नामक जर्मन मूल के भौतिक विज्ञानी ने प्रकाश वैद्धुत प्रभाव का विवेचन किया 1924 में लुई दे ब्रागली ने दरंग कर्ण दोहत प्रकृति पर अपना सिध्धान्त प्रस्तुत किया स्वारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संग्षेप में दोहराएं इलेक्ट्रोन को धातू प्रिष्ट से बाहर उस्सर्जित कराने के लिए आवशक उर्जा की न्यूनतम मात्रा धातू का कारेफलन फाहिक्षू ने क्यलाती है उर्जा की आपूर्ती निम्न तीन प्रकार से की जा सकती है क्षेत्र उस्सर्जन, तापायनिक उस्सर्जन और प्रकाश विद्यत उस्सर्जन प्रकाश उर्जा द्वारा धात्विक प्रिष्ट से इलेक्ट्रोनों का उस्सर्जन प्रकाश विद्यत प्रभाव कहलाता है तथा इस प्रकार उस सर्जित इलेक्ट्रोन प्रकाशिक इलेक्ट्रोन कहलाते हैं। प्रकाश विद्धत प्रभाव निम्नपत निर्भर होता है आपतित प्रकाश की तीव्रता, प्रयुक्त विभाव और आपतित प्रकाश की आवरित्ती। आइंस्टीन का प्रकाश विद्धुत समीकरण K अधिक्तम बराबर H ν्यू माइनस Phi जहां K अधिक्तम अधिक्तम गतिज उर्जा है न्यू प्रकाश की आवरिति है Phi शूने हूँ धात्विक प्रिष्ट का कारिभलन है आइंस्टीन के प्रकाश का कौंटम सिध्धान्द के अनुसार प्रकाश उर्जा के छोटे बंडलों के रूप में द्रवियों से अन्यून रिक्रिया करता है और ये बंडल फोटोन कहलाते हैं नियू आवरिति तथा लेमडा तरंग देर्थ के प्रत्यक फोटोन की उर्जा इपराबर H नियू देपरोगली तरंग देर्थ लेमडा पराबर H बटे दो एमके का वर्ग मूल जहां के द्रव्यकडों की गतिच उर्जा है हाईजन बर्ग के अनुसार किसी द्रव्यकड की अस्थिती एवं सम्वेक को एक यही समय पर एक साथ ठीक ठीक मापना असंभाव होता है डेविसन जर्मर प्रयोग द्रव्यकडों की तरंग प्रकृती के बारे में देपरोगली की परिकलपना का प्रत्यक्ष सत्यापन करता है